हेलो बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे आप सभी लोग? Welcome to my class. कैसे सारे प्यारे प्यारे बच्चे? तो I hope सभी लोग बिल्कुल बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और मजे में होंगे। तो आज देखते हैं रेडियो एक्टिविटी, सॉरी न्यूक्लियाई का लेक्चर नंबर फोर, जिसमें अपन रेडियो एक्टिविटी पढ़ रहे थे और रेडियो एक्टिविटी बस काफ़ी चीज़ें पढ़ ली थी। अल्फा बीटा गामा डिके पढ़ लिया था, उसमें रिएक्शन बैलेंसेस करना सीख लिया था, number of alpha particle, number of beta particle निकालना सीख लिया था, kinetic energy of alpha particle, kinetic energy of daughter nuclei देख लिया था, और अपन ने बीटा डिके में क्या होता है, बीटा निगेटिव डिके क्या होता है, बीटा पॉजिटिव डिके क्या होता है, एन बाई पी रेशियो, ये सारी चीज़ें मैं देख ली। फिर रदरफोर्ड एंड सोडीज लॉ देख लिया। वहां पे मैंने बताया कि मोस्टली जो सवाल आते हैं वो टी हाफ पे आते हैं, हाफ टाइम पीरियड पे आते हैं। अपन ये भी देख चुके हैं after N one half life में जो नंबर पार्टिकल होते हैं हाफ हो जाते हैं एग्जैक्टली, और एन हाफ लाइफ के, के बाद कितने हो जाते हैं number of particle, N naught upon two to the power N हो जाते हैं। ये सारी चीजें पढ़ चुके हैं। क्या रह गया था अपने एक्टिविटी के बारे में पढ़ना रह गया था। तो पढ़ते हैं बच्चा पार्टी एक्टिविटी के बारे में। तो एक्टिविटी के बारे में पढ़ते हैं बच्चा पार्टी सबसे पहले आज, फिर nuclear fission and fusion process देखेंगे और बाद में देखेंगे सबसे लास्ट में न्यूक्लियर रिएक्टर। बेसिकली तो एक्टिविटी तक ही है, ये पार्ट हटा दिया गया, बट आप इसे ना माने कि हटाया गया है, इसको भी अच्छे से पढ़ लें। बहुत छोटू सा पार्ट है, ऐसा भी नहीं कि बहुत समय लेगा, और मोस्टली थ्योरेटिकल पार्ट है जो मैं आप लोग को बता दूंगा तो आप बहुत ईजिली कर पाएंगे। यहां तक कंफर्टेबल है? शुरू किया जाए बच्चा पार्टी अपना चैप्टर। चलो शुरू करते हैं दोस्त। तो देखो बच्चा पार्टी, एक्टिविटी होता क्या है बच्चा party? Activity of radioactive sample की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली हम क्या निकालते हैं, रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन निकालते हैं कि किस रेट से कोई भी रेडियो एक्टिव सैंपल टूट रहा है। ठीक है, तो अपन ने रदरफोर्ड एंड सोडी लॉ में क्या N number of active radioactive nuclei किसी भी टाइम टी पे N naught e to the power minus lambda t देख लिया था, जो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन को फॉलो करता है, हाँ या ना। तो एक्टिविटी सिंपली क्या होती है बच्चा पार्टी, रिप्रेजेंट करते हैं अल्फाबेट ए से, simply D N by D T, rate of disintegration. क्या कहते हैं बच्चा पार्टी, रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन होता है आपका एक्टिविटी। जरा डिफरेंशिएट कर देना, तो एन नॉट तो कांस्टेंट है, initial number of e to the power minus lambda t का डिफरेंशिएशन क्या e to the power minus lambda t ही रहेगा, बस यहां पे माइनस लेमडा और मल्टीप्लाई हो जाएगा जो भी टाइम का कोफिशिएंट था। तो activity that is d N by d t की वैल्यू कितनी आ गई बच्चा party? Minus times lambda N naught e to the power minus lambda t. क्या ध्यान से देखो बच्चा पार्टी, ये जो टर्म जनरेट हो रहा है क्या यही जनरेट हो जा रहा है, हाँ या ना? N naught e to the power minus lambda t, N naught into e to the power minus lambda t, यही आ गया। मतलब ये टर्म क्या था बच्चा पार्टी, एन के बराबर था। तो किसी भी रेडियो एक्टिव सैंपल की activity that is rate of disintegration क्या आ जाता है, माइनस का लैम्डा एन। एन क्या है, number of nuclei present at that time. कोई बच्चा ये मेरे को बताएगा यहां पे माइनस साइन का क्या मतलब है? <clears throat> ए को क्या कहते हैं, एक्टिविटी, या बोल दो radioactivity. Basically rate of reaction बताता है किस रेट से डिसइंटीग्रेशन हो रहा है। लैम्डा डीके कांस्टेंट होता है, एन क्या होता है, number of active nuclei at given time. जिस समय पे आप एक्टिविटी निकाल लें उस वक्त पे कितने number of active nuclei present हैं वो कौन बताता है, एन। उसे डीके कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, एक्टिविटी आ जाएगा। क्लियर है? सबसे पहले तो मुझे ये बताओ ये माइनस साइन क्या कहता है, थोड़ा सा दिमाग चलाइए दोस्त, फिर मैं आपकी मदद करूंगा। <coughs> बच्चा सिंपली माइनस साइन क्या बता रहा है कि जो नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है, एक्टिव न्यूक्लियाई है, वो कम हो रहे हैं। ऑब्वियसली बात है भाई, कोई रेडियो एक्टिव सैंपल अगर टूटेगा तो जहां से टूट रहा है पेरेंट न्यूक्लियाई का क्या अमाउंट कम हो रहा है, <coughs> माइनस टाइम्स लैम्डा एन, मतलब ये डिके कर रहा है। किसी भी चीज का रेट अगर पॉजिटिव आता है मतलब वो चीज बढ़ रही है, और कोई चीज, किसी भी चीज का अगर रेट निगेटिव आता है मतलब वो चीज घट रही है। तो माइनस क्या बता रहा है, सिर्फ और सिर्फ ये बता रहा है कि ये रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई डिसइंटीग्रेट हो रहा है, टूट रहा है, घट रहा है। और ऑब्वियस सी बात है, हम पढ़ ही रहे हैं डिसइंटीग्रेशन, कोई भी रेडियो एक्टिव सैंपल होगा वो डिके कर रहा है, मतलब उसकी कंसंट्रेशन क्या होती जा रही है, लगातार कम होती चली जा रही है। तो माइनस सिर्फ ये बता रहा है कि सैंपल क्या कर रहा है, डिके कर रहा है। <coughs> अगर यही बच्चा पार्टी हम, मैं, हमारे पास रेट ऑफ <coughs> अगर हमारे पास यही एक्टिविटी पॉजिटिव आ जाती तो हमें क्या पता चलता कि जो amount of radio active samples है वो बढ़ रहे हैं। निगेटिव आया मतलब टूट रहे हैं, कम हो रहे हैं। यहाँ तक कंफर्टेबल है, क्लियर है। यूनिट क्या होती है बच्चा पार्टी एक्टिविटी की? बैक्वेरल। एब्रीविएट कैसे करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं capital B small Q. Unit of radioactivity क्या होती है? बैक्वेरल होती है। एब्रीविएशन क्या होता है, इसको रिप्रेजेंट करते हैं कैसे करते हैं? कैपिटल बी स्मॉल क्यू से। I hope यहाँ तक कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मस्त होंगे, मजे में होंगे। तो समझो अब एक्टिविटी में तुम्हें कभी भी डिफरेंशिएट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी किसी सवाल में। बस एक नया टॉपिक है, पढ़ना वही है। होता क्या है, <clears throat> number concentration निकालना जानते थे, एक तो ये फॉर्मूला बताया था नंबर कंसंट्रेशन का, एक टी हाफ के टर्म में बताया था N naught upon two to the power T upon T half, और तीसरा अगर हाफ लाइफ टाइम के बाद के टर्म्स में बात करें तो N naught upon two to the power N हो जाता है, वेयर एन क्या होता है, नंबर ऑफ हाफ लाइफ्स हो जाती है। तो वहाँ से एन निकालना जानते ही हैं, कल प्रैक्टिस कर लिया था, बस उसे डिके कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दोगे, activity of radio active sample निकल के आ जाएगी। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। करके देखते हैं कुछ सवाल। चलो, <clears throat> After 20 days, activity of radioactive substance reduces to 1 by 16th of initial. Then T half of this radioactive substance. तो एक्टिविटी लैम्डा एन लिखते हैं। लैम्डा तो नाम में, लैम्डा के नाम में ही डिके कांस्टेंट है, मतलब ये टर्म तो कांस्टेंट रहता है। मतलब एक्टिविटी अगर रिड्यूस हो रही है तो क्या घटा होगा, एन घटा होगा। तो बेसिकली हुआ क्या होगा, 20 दिन बाद जो नंबर सैंपल होंगे, अगर इनिशियली एन नॉट थे, इनिशियल एक्टिविटी ए <clears throat> जो थी या फिर ए नॉट जो थी initial activity lambda N naught थी, तो 20 दिन बाद number concentration basically N naught upon 16 हो चुकी है। 16 को 2 की पावर के में के टर्म में क्या लिख सकते हो सभी लोग? <clears throat> क्या इसे आप लोग 2 टू the power 4 लिख सकते हो, हाँ या ना? ईमानदारी से बताइए। बिल्कुल लिखा जा सकता है। <clears throat> मतलब कितनी हाफ लाइफ गुजर चुकी है, 4 हाफ लाइफ। ये क्या बताता है, नंबर ऑफ हाफ लाइफ, मतलब कितनी हाफ लाइफ हो चुकी है, number of half lives चार हाफ लाइफ गुजर चुकी, कितने ही दिनों में? सिर्फ 20 दिनों में। तो पूछा क्या है, हाफ लाइफ ऑफ सब्सटेंस बताओ। तो बेसिकली जो टाइम गुजरा है वो चार हाफ लाइफ के बराबर गुजरा है, चार हाफ लाइफ के बराबर। और जो एक्चुअली में गिवन टाइम है वो किसके बराबर दे रखा है, 20 डेज के। 5 डेज आ जाएगा आंसर। हाँ या ना? कंफर्टेबल है, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। ये समझ में आया? एक्टिविटी में कोई नया सवाल नहीं आने वाला, सिंपल वही सवाल है, क्योंकि लैम्डा एन है भाई, लैम्डा तो कांस्टेंट था, तो बेसिकली हमें फिर से ही एन से ही के साथ खेलना है, और एन के साथ खेलना अपन जानते ही हैं। मैं रिवाइज करा देता हूँ, रिकैप करा देता हूँ, एन के लिए क्या क्या फॉर्मूला बताए थे। <coughs> N is equal to N naught e to the power minus T upon T half, sorry e to the power lambda T. दूसरा N naught upon two to the power T upon T half, जो भी टाइम दे रखा है इस फॉर्मूले में पुट कर दे, और इसी की जो अगली फॉर्म है वो है N naught upon two to the power N. इन तीन फॉर्मूले से किसी भी समय पे आप डायरेक्टली नंबर कंसंट्रेशन निकाल सकते हैं। सबसे प्यारा फॉर्मूला तो ये और ये है, ठीक है, डायरेक्टली पता चल जाएगा कितनी नंबर ऑफ हाफ लाइफ्स आए, या वो भी दिमाग नहीं लगाना तो डायरेक्टली जितना भी टाइम दे रखा है वहां पुट करो, टी हाफ का पुट करो, अपने आप जो भी टू की पावर चढ़ रही होगी वो आ जाएगा, तो नंबर कंसंट्रेशन तुरंत निकल के आ जाता है। I hope यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मस्त होंगे। एक्टिविटी के लिए आज क्या पढ़ा बच्चा पार्टी, फाइनली आ जाता है लैम्डा एन। लैम्डा तो कांस्टेंट है, मतलब जो खेला करना है वो सिर्फ और सिर्फ एन के साथ खेला करना है। और क्या एन के साथ खेला करना कल ही सीख चुके थे, मतलब लास्ट लेक्चर में ही सीख चुके थे, हाँ या ना? आगे बढ़े, अगला सवाल करें, जल्दी से किल कर दीजिए इस सवाल को भी। <coughs> The count rate of radioactive source as T is equal to zero was, count rate, जब भी रेट की बात हो रही है किसी भी सवाल में तो बेसिकली क्या वो एक्टिविटी ही बता रहे हैं कि इस रेडियो एक्टिव सैंपल की एक्टिविटी इतनी है, हाँ या ना? And at t is equal to 8 second it was 100 counts per second. <coughs> The count rate at t is equal to 6 second आपसे पूछी गई है। T is equal to 0 पे इतनी थी, t is equal to 8 second पे इतनी है, तो t is equal to 6 second पे काउंट रेट क्या होगी? तो चलो देखते हैं। तो t is equal to 0 पे जो नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई होंगे उसे N naught, initial number N naught बोल देते हैं। तो initial activity lambda N naught के बराबर थी, जिसकी वैल्यू 1600 हो गई।
T is equal to eight पे जो एक्टिविटी थी लैम्डा एन हो गई लेट से, जिसकी वैल्यू 100 दे रखी है। <clears throat> तो बेसिकली एक्टिविटी लैम्डा एन के बराबर होती है। इन दोनों का जरा रेशियो ले लो, lambda N naught upon lambda N, सोलह सौ अपॉन सौ आ गया। तो एन की वैल्यू क्या बच्चा पार्टी एन नॉट अपॉन सोलह आ गई। सोलह को मोहब्बत में क्या two to the power four लिख सकते हो, हाँ या ना? तो तुम्हें क्या पता चल गया कि कितनी हाफ लाइफ गुजरी होंगी, चार हाफ लाइफ गुजरी होंगी। ये बात समझ में आ रहा है, two to the power four आ रहा है, मतलब फोर हाफ लाइफ। <clears throat> आठ सेकंड में कितनी हाफ लाइफ निकल चुकी होंगी, चार हाफ लाइफ निकल चुकी होंगी। तो चार हाफ लाइफ क्या आठ सेकंड के बराबर है? क्वेश्चन से समझ में आ रहा है, मतलब एक हाफ लाइफ दो सेकंड की है। यहां तक कंफर्टेबल है, क्लियर है? तुमसे पूछा कि क्या है एक्टिविटी है T is equal to six second, तो सिक्स सेकेंड्स क्या तीन हाफ लाइफ के बराबर है? तो जो नंबर कंसंट्रेशन होगी सिक्स सेकेंड पे एन डैश, वो N naught upon two to the power three, that is N naught upon eight होगी। <clears throat> तो इनिशियली मतलब सोलह सौ था, सोलह सौ को आठ से डिवाइड कर दो, कितने सैंपल हो जाएंगे, दो सौ हो जाएगा आंसर। बात समझ में आई? N naught upon eight. Initially जो सोलह सौ का अकाउंट था, इनिशियल एक्टिविटी जो थी एल लैम्डा एन not थी, T is equal to six second पे जो एक्टिविटी होगी लेट से ए डैश, वो लैम्डा कंसंट्रेशन कितनी है, T is equal to six second पे एन डैश है, एन डैश की वैल्यू कितनी है, N naught by eight. Lambda N naught की वैल्यू कितनी थी, सोलह सौ बटा आठ, कितनी आ गई, दो सौ। <clears throat> तो count per second T is equal to six second पे कितना मिलेगा, दो सौ। समझ में आया? सिंपल सवाल था, मेन वही नंबर कंसंट्रेशन का गेम है, लैम्डा तो कांस्टेंट है, इक्वेशन लिख दो, पेन चला दो, का आंसर आ जाएगा। कंफर्टेबल है, क्लियर है, मस्त है, मजे में है। अगला सवाल करते हैं दोस्त। The count rate of Geiger Muller counter for the radiation of radioactive material of half life thirty minutes decreases to five per second after two hour. The initial count rate आपसे पूछा गया है।
पढ़ने में हो सकता है कि डरावना लग रहा हो ये, लेकिन इसको करके देखते हैं। काउंट रेट, रेट की जब भी बात होगी किसी भी क्वेश्चन में न्यूक्लियर रेडियो एक्टिविटी के, तो क्या वो बेसिकली एक्टिविटी पूछ रहे हैं कि बात करना चाह रहे हैं? पढ़ो। तो count rate of radiation of radioactive material of half life 30 minute decreases to 5 per second after 2 hour, then the initial count rate पूछा गया है। After 2 our half life कितनी है? 30 मिनट। तो 30 इंटू एन, मान लो एन हाफ लाइफ निकलती है टोटल के 2 घंटे में, 2 घंटे में कितने मिनट होते हैं? 60, टू इंटू सिक्सटी मिनट्स आएँगे। <clears throat> 2 घंटे को क्या टू इंटू सिक्सटी मिनट्स लिख सकते हैं? एक हाफ लाइफ 30 मिनट्स की हमने मान लिया कि जो 2 घंटा है इस 2 घंटे में कुछ एन हाफ लाइफ्स गुजरी होंगी, तो क्या एन की वैल्यू आ जाएगी? मतलब क्या 4 हाफ लाइफ गुजर चुकी होंगी, हाँ या ना? इनिशियल एक्टिविटी की मैं बात करूँ तो लैम्डा एन नॉट होना चाहिए, यही वैल्यू निकालनी है। एट प्रेजेंट जो एक्टिविटी है क्या वो लैम्डा एन होगी? <clears throat> और चूँकि अगर initial number of nuclei N naught थे तो ये जो एन और एन नॉट में रिलेशन होगा, क्या पूरे भारत में सभी को पता है two to the power N होता है? एन क्या होता है? नंबर ऑफ हाफ लाइफ, मतलब 4 हाफ लाइफ अगर गुजर चुकी हैं तो नंबर कंसंट्रेशन क्या basically N naught upon two to the power four, that is N naught upon sixteen हो चुका है। तो एन की वैल्यू अगर मैं यहां पुट कर दूं lambda N naught by sixteen की वैल्यू तुम्हें क्या दे रखी है? काउंट रेट क्या दे रखा है? 30 मिनट बाद 5 दे रखा है, 5 पर सेकेंड। तो बेसिकली यहां से lambda N naught sixteen into five लग दोगे, हाँ या ना? हाँ या ना? सिक्सटीन इंटू फाइव कितना होता है? 80। तो क्या जो एक्टिविटी, इनिशियल एक्टिविटी चाहिए थी लैम्डा एन नॉट, क्या उसकी वैल्यू 80 आ रही है? <clears throat> 80 पर सेकेंड। बात समझ में आई कैसे किया? तुम्हें एक्टिविटी दे रखी है T is equal to five second पे, मतलब 5 सेकंड बाद जब रिएक्शन देखना स्टार्ट हुए हैं तो 5 सेकंड बाद एक्टिविटी की वैल्यू 5 पर सेकंड दिख रही है, सॉरी 30 मिनट्स बाद आपको 5 पर सेकंड दिख रही है, आधे घंटे बाद 30 मिनट्स बाद आपको एक्टिविटी 5 पर सेकंड दिख रही है। तो एक्टिविटी जो लैम्डा एन है वो आपको 5 दिख रही है। अब हमें एन निकालना था एन नॉट के टर्म में, तो हमने देखा अगर 30 मिनट्स में एक्टिविटी इतनी हो चुकी है ठीक है, half life of thirty minutes है, ठीक है। अगर half life of radioactive sample कितनी है बच्चा पार्टी, थर्टी मिनट्स है, तो हमने देखा अगर दो घंटे बाद, क्वेश्चन में क्या कह रहा है, दो घंटे के बाद आपकी एक्टिविटी पांच पर सेकेंड हो गई, तो हमने कहा भाई अगर हाफ लाइफ थर्टी मिनट्स थी तो हम देखते हैं कितनी हाफ लाइफ गुजर चुकी होंगी। तो दो घंटे में टोटल मिनट्स कितने हुए, एक सौ बीस मिनट हुए। एक हाफ लाइफ कितने की थी, थर्टी, तो हमें पता चल गया यहाँ पे चार हाफ लाइफ निकल गई होंगी। अगर चार, चार हाफ लाइफ निकल चुकी होंगी तो एन की value N naught upon two to the power N लिखते हैं, एन की वैल्यू फोर पुट किया, एन not by sixteen आ गया। तो लैम्डा एन की जगह, एन की जगह N naught by sixteen put कर दिया, जिसकी वैल्यू क्वेश्चन में rate of disintegration five per second दे ही रखा था, फाइव पुट कर दिया। हमें क्वेश्चन में चाहिए था लैम्डा एन नॉट की वैल्यू, बस सोलह उधर मल्टीप्लाई कर दोगे लैम्डा एन नॉट आ जाएगा, that is initial activity. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मस्त होंगे, मजे में होंगे। एक सवाल और करिए। The radioactivity of sample is R one at a time T one. बड़ा मोहब्बत वाला सवाल है, इसमें ध्यान से करना, पी वाई क्यू है बेसिकली ये, शायद दो हज़ार बीस या दो हज़ार इक्कीस में पूछा हुआ सवाल है। The radioactive of activity of a sample is R one at time T one. किसी टाइम टी वन पे रेडियो एक्टिविटी किसी सैंपल की आर वन है, एंड टाइम टी टू पे कितनी है बच्चा पार्टी, are to है। If the half life of specimen is T, the number of atom that have disintegrated in the time T two minus T one will be proportional to. देखा जाए सिंपली बच्चा पार्टी पेन चलाइए थोड़ा सा। एट टाइम टी वन अगर मैं एक्टिविटी की बात करता हूं किसी रेडियो एक्टिव सैंपल की, तो एक्टिविटी को अगर मैं यहां पे ये आर वन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक्टिविटी को radioactivity of a sample या एक्टिविटी ऑफ सैंपल को आर वन से लिख रहे हैं, तो बेसिकली फंडामेंटली फॉर्मूला तो क्या लैम्डा, और लेट से उस वक्त नंबर कंसेंट्रेशन एन वन थी तो लैम्डा एन वन लिख दूंगा। <coughs> यहां से एन वन की value R one upon lambda हो जाएगी। थोड़े समय बाद किसी टाइम टी टू पे आपको जो रेडियो एक्टिविटी ऑफ सैंपल है वो are to दे रखी है, क्या वो लैम्डा डिके कांस्टेंट इंटू जो भी उस वक्त नंबर कंसंट्रेशन बचे होंगे न्यूक्लियाई के, एन टू बचे होंगे तो एन टू लिख देंगे। यहां से एन टू क्या are to by lambda आ जाएगा। ये तो गिवन डेटा लिखा है, अभी अभी कुछ काम नहीं किया, अभी सिर्फ जो गिवन है वो लिख दिया। अब क्वेश्चन में पूछा क्या है, half life of specimen, specimen अगर टी दे रखी है, number of atom that have disintegration in the time T two minus T one.
<clears throat> तो समझो बच्चा पार्टी, टी वन समय पे एन वन प्रेजेंट थे, टी टू समय पे सिर्फ एन टू रह गए, तो जो डिसइंटीग्रेट हो गए होंगे, नंबर ऑफ पार्टिकल डिसइंटीग्रेटेड, क्या बच्चा पार्टी वो इनिशियल जो प्रेजेंट थे फाइनली टाइम टी टू पे अगर एन टू प्रेजेंट है, क्या वो N one minus N two के बराबर होंगे? इस समय T two minus T one में जो पार्टिकल डिसइंटीग्रेट हुए होंगे, तो समझो टी वन समय पे जितने प्रेजेंट थे, मान लो टी वन समय पे सौ थे और टी टू समय पे चालीस बचे, सौ थे चालीस बचे, कितने डिसइंटीग्रेट हो चुके हैं? साठ। कैसे निकाला? सौ माइनस चालीस। तो किसी टी वन समय पे अगर एन वन बचे हैं, टी टू समय पे अगर एन टू बचे हैं, तो कितने डिसइंटीग्रेट हो गए होंगे? N one minus N two disintegrate हो गए होंगे। बिल्कुल <coughs> वैल्यू पुट कर दो एन वन की, R one by lambda minus R two by lambda, R one minus R two common ले लीजिए, वन बाय लैम्डा। लेकिन क्वेश्चन में हमें लैम्डा के टर्म में आंसर नहीं दे रखा, देना है किसके टर्म में देना है? टी हाफ के टर्म में देना है। तो सोच के बताओ टी हाफ और लैम्डा के में क्या रिलेशन होता है? तो आप सभी लोग चीख के बोलोगे सर टी हाफ क्या होता है? L N two by lambda होता है। तो क्या बच्चा पार्टी यहां से वन बाय लैम्डा की value T half upon L N two लिख दूं? मैं कहूंगा बिल्कुल खुशी खुशी लिख दीजिए, वन अपॉन लैम्डा की वैल्यू लिखी जा सकती है क्या? बिल्कुल लिखी जा सकती है, T half upon L N two यहां पर चिपका दीजिए। टी हाफ की वैल्यू कितनी दे रखी है? कैपिटल टी दे रखी है अपॉन एल एन टू। ये आ गया प्रॉपर आंसर। हमसे प्रॉपर आंसर भी नहीं पूछा क्वेश्चन में, हमसे सिर्फ क्या पूछा, इस प्रोपोर्शनल टू। तो R one minus R two into T के प्रोपोर्शनल होगा, that is R one minus R two into T. Comfortable है, क्लियर है? खूबसूरत सवाल था, मतलब थोड़ा डिफिकल्ट लेवल का सवाल था, इसमें सोचना था, इसमें सिर्फ फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके आंसर नहीं निकालना था, तुम्हें समझना चाहिए कि हो क्या रहा है। <clears throat> तो किसी टाइम टी वन पे एक्टिविटी दे रखी है, एक्टिविटी का फॉर्मूला पुट किया, एन वन निकाल लिया। किसी टाइम टी टू पे एक्टिविटी दे रखी है, वहां से नंबर कंसंट्रेशन किसी टी टू टाइम में। अब पूछा कि कितने टूट गए होंगे इस टाइम डिफरेंस में, तो हमें पता है टी वन समय पे अगर एन वन प्रेजेंट थे और टी टू समय पे सिर्फ एन टू बचे हैं, तो N one minus N two कर देंगे तो क्या हो जाएगा, हमें पता चल जाएगा कितने डिसइंटीग्रेट हो चुके हैं। तो N one minus N two कर दी, एन वन की वैल्यू यहाँ से उठा ली, एन टू की वैल्यू यहाँ से उठा दी, पटक दी, यहाँ पे सॉल्व कर लिया, आंसर आ गया। I hope यहाँ तक कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मस्त होंगे, मजे में होंगे। <coughs> अब बात करते हैं दोस्त कार्बन डेटिंग की। देखो कार्बन तक डेट कर रहा है, आप लोग नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली अगर कार्बन डेटिंग की बात करें तो यूज किया जाता है इस कंसेप्ट को किसके लिए, to estimate the age of a rock. कल अपन ने एक बात भी करी थी आर्कियोलॉजिकल, अ, सर्वे के बारे में कि आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट कैसे पता करता है कि भाई ये पर्टिकुलर मॉन्यूमेंट, अ, कितना पुराना है, इसकी एज कितनी है, क्या चीज़ कैसे है, ये आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट पता करके बता देता है। कैसे बता देता है? With the help of this carbon dating system. मैं एक पहले सवाल कराता हूँ, पहले तुम देखो सवाल खुद ही कर लोगे, उसके बाद मैं इसका कंसेप्ट समझाता हूँ, तुम्हें ज़्यादा ईजिली समझ। तो कार्बन डेटिंग पे तुम्हें एक से सवाल है, जल्दी से करके बताओ, सॉल्व करिए जल्दी से। <coughs> हो रहा है, कुछ भी नया नहीं है बच्चा पार्टी इसमें। हो गया दोस्त? तो समझो बच्चा पार्टी क्या कह रहा है, if the activity of carbon 14 in a charcoal sample is found to be 1 by eighth of its initial activity, then find out the age of this sample. इस सैंपल का ये एज बताओ। तो टेक्निकली तुम्हें क्या दे रखा है, नंबर कंसंट्रेशन, अगर एक्टिविटी 1 एट्थ हो गई तो हमें ये भी समझ में आता है कि जो नंबर कंसंट्रेशन होगी वो भी इनिशियल की 1 एट्थ हो गई होगी, हाँ या ना, ये बात समझते हो। 1 बाई एट को क्या मोहब्बत में two to the power three लिख सकते हैं? मतलब ये गिवन जो चारकोल का सैंपल है <clears throat> ये अपनी 3 हाफ लाइफ पास कर चुका है। नंबर ऑफ हाफ लाइफ कितनी हो चुकी है?
तो जो इसकी एज होगी वो थ्री इंटू हाफ लाइफ होगी। क्यों? क्योंकि इसके प्रेजेंट न्यूक्लियाई को देख के, कार्बन फोर्टी देख के कि ये पता चल रहा है कि वन एट्थ डिके हो चुका है, वन एट्थ डिके हो चुका है, ठीक है, मतलब सॉरी वन एट्थ प्रेजेंट है, सेवन बाई एट्थ डिके हो चुका है, वन एट्थ प्रेजेंट है इनिशियल एक्टिव न्यूक्लियाई के। तो अगर वन एट्थ प्रेजेंट है मतलब तीन हाफ लाइफ इससे अपनी गुजर चुका है, तो three into half life of sample अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या एज ऑफ रॉक सैंपल आ जाएगी। हाफ लाइफ ऑफ कार्बन 14 कितनी होती है? अप्रोक्सीमेटली 5500 ईयर होती है। मल्टीप्लाई कर दीजिए, सोलह हजार पाँच सौ साल पुराना चारकोल सैंपल है। सिंपल है। न्यूमेरिकल एस्पेक्ट पे देखोगे तो कुछ भी नया नहीं है। थ्योरेटिकल एस्पेक्ट पे तुम देखोगे तो ये समझो जो कार्बन 14 होता है ये कैसा होता है दोस्त? रेडियो एक्टिव होता है। ये अगर रेडियो एक्टिव होता है तो क्या करेगा बच्चा पार्टी? ये डिके करेगा। डिके करके टूटता है अपने आइसोटोप में, दैट इज कार्बन 12 में। किसमें टूटेगा बच्चा पार्टी? डिके करके अपने कार्बन 12 में अपने दूसरे आइसोटोप्स में कन्वर्ट होता है। तो जब ये किसी भी रॉक सैंपल को देखते हो या किसी भी, मतलब मान लो कोई भी बिल्डिंग है, उसका जो स्टोन है, ठीक है, उसके पत्थर में कार्बन 14 टू कार्बन 12 का रेशियो देखते हैं। कार्बन 14 कैसा है बच्चा पार्टी? रेडियो एक्टिव है, रेडियो एक्टिव है। कार्बन 12 कैसा है? स्टेबल है, नॉन रेडियो एक्टिव है। तो इनका रेशियो देख के तुम्हें ये समझ में आ जाएगा कि भाई कितना रेशियो में डिके कर चुका है कार्बन 14। इनके रेशियो से तुम्हें पता चलेगा इनिशियली भाई तुम एस्टिमेट करोगे कि भाई कार्बन 14 ही होगा, वो डिके करके कार्बन 12 में कन्वर्ट हो रहा होगा, तो कार्बन 12 से टू कार्बन 14 के रेशियो को देख के तुम ये बता दोगे कि भाई टोटल कितना डिके हुआ है। नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई अगर तुम्हें पता करने हैं तो number of carbon 14 sample upon N total, N total क्या हो जाएगा? Carbon 14 plus number of carbon 12। इससे क्या बच्चा पार्टी तुम्हें नंबर रेशियो पता चल जाएगा कि कितने एक्टिव न्यूक्लियाई अभी भी प्रेजेंट हैं। तो उससे क्या पता तुम पता कर लोगे कितनी हाफ लाइफ क्रॉस कर चुका है, कितनी हाफ लाइफ क्रॉस कर चुका है ये पता चल जाएगा। तो क्या एज ऑफ दैट सैंपल पता चल जाएगी, जैसे कि लास्ट क्वेश्चन में किया। तो है कुछ नहीं, बस कंसेप्चुअली ये समझ लो मोटा मोटा बात कि कार्बन 14 कन्वर्ट होता है कार्बन 12 में, कार्बन 14 रेडियो एक्टिव है, स्टे-, स्टेबल प्रोडक्ट बनाएगा कार्बन 12। रेशियो तुम्हें एग्जाम में क्वेश्चन में दे रखा होगा, जैसे पिछले क्वेश्चन में दे रखा था। तो सिंपल जो एक्टिविटी बेस्ड या नॉर्मल नंबर कंसंट्रेशन वाले सवाल थे वही सवाल होते, बस एक नाम नया दे दिया, तुम ये मत सोचो कि कुछ भी नया पढ़ रहे हो। <coughs> ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कुछ भी नया नहीं था उसमें। अब आगे बढ़ते हैं, पढ़ते हैं साइमल्टेनियस डिके के बारे में। ये पार्ट भी अगर आप तुम देखोगे तो आपके सिलेबस में नहीं है, मतलब एक्स्ट्रा है नीट कर लेके, ठीक है, मतलब इस पे सवाल नहीं पूछा गया है ना आता है, बट फिर भी पढ़ा देते हैं कि थोड़ा सुंदर लगना चाहिए हमें, हमें अच्छा लगना चाहिए। तो समझो बच्चा पार्टी होता क्या है। <clears throat> ये कोई रेडियो एक्टिव सैंपल है जिसमें initial number of nuclei N naught है। मान लो ये एक साथ दो तरीके के डिफरेंट डिकेज कर रहा है। मान लो ये जो एक्टिव सैंपल है ये किसी लैम्डा वन डिके को <coughs> ये अल्फा पार्टिकल डिके कर रहा है किसी डिसइंटीग्रेशन रेट लैम्डा वन से, किसी डिके कांस्टेंट लैम्डा वन के करस्पॉन्डिंग ये अल्फा डिके कर रहा है। साइमल्टेनियसली मान लो ये कुछ बीटा डिके भी कर रहा है। बीटा डिके के लिए डिके कांस्टेंट लेट से लैम्डा टू है। बीटा डिके के लिए जो आपका डिके कांस्टेंट है वो कितना है बच्चा पार्टी, लैम्डा टू है। तो सिंपली जो लैम्डा इफेक्टिव हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, lambda one plus lambda two. जो दोनों के डिसइंटीग्रेशन रेट दे रखे होंगे, डिके कांस्टेंट दे रखे होंगे लैम्डा वन और लैम्डा टू, वो आप ऐड कर देंगे <coughs> तो लैम्डा इफेक्टिव आ जाएगा। अगर टी हाफ के बारे में बात करें, one upon T half effective T half, तो लेट से इस सैंपल के लिए जो टी हाफ था बच्चा पार्टी टी वन था, इसकी half life time T two था, तो वो one upon T one plus one upon T two के रेट से हो जाता है। एक बार लैम्डा इफेक्टिव और T effective, T half effective मतलब लैम्डा वन और लैम्डा टू को दोनों को साइमल्टेनियसली डिके मानते हुए टी इफेक्टिव और लैम्डा इफेक्टिव निकाल लिया, तो कुछ भी बचता है क्या? कुछ भी नहीं बचेगा बच्चा party. Simply number concentration N naught into e to the power lambda की जगह लैम्डा इफेक्टिव डाल दें एन टू टी। और क्या पढ़ा था? नंबर कंसंट्रेशन की बात करेंगे, N naught upon two to the power N पढ़ते थे आफ्टर एन हाफ लाइफ्स। बस यहाँ पे जो हाफ लाइफ टाइम होगा वो यहाँ से आ जाओगे, इफेक्टिव हाफ लाइफ टाइम निकालोगे दोनों डिके के करस्पॉन्डिंग, वो कैसे आएगा, one upon T effective is equal to one upon T one plus T two.
लैम्डा अल्फा डिके के करस्पॉन्डिंग जो हाफ लाइफ टाइम है वो टी वन है, बीटा डिके के करस्पॉन्डिंग लेट से half life time T two है, तो टी इफेक्टिव निकाल लोगे one upon T one plus one upon T two. यहाँ से एन क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ हाफ लाइफ आ जाएगा, उसे टी इफेक्टिव से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल टाइम आ जाएगा। मतलब कुछ भी नया नहीं है, सिंपली अगर दो डिके एक साथ हो रहे हैं साइमल्टेनियसली तो लैम्डा इफेक्टिव इस फॉर्मूले से आ जाता है, टी इफेक्टिव इस फॉर्मूले से आ जाता है, that's it. बाकी जो चीज़ें पढ़ी थी वैसे की वैसे ही वैलिड है, हालाँकि ना सवाल पूछा गया है ना पूछा जाएगा, बट फिर भी आपको मैंने करा दिया। <clears throat> चलो ये एक सवाल करें, आइडिया भी लग जाएगा कैसे सवाल आ सकते हैं, सकते हैं, बन सकते हैं। तो को half life of radioactive substance for alpha and beta decay are 1620 years and 405 years respectively. Then the time after which the activity be reduced to 1/4 will be. <coughs> Activity किसमें रिड्यूस हो जाए, 1/4 हो जाए, मतलब number concentration N naught by four हो जाएगा, तभी अपन कह सकते हैं एक्टिविटी रिड्यूस हो चुकी होगी, 1/4 हो चुकी होगी। मतलब टू हाफ लाइफ के बाद नंबर दो हाफ लाइफ के बाद जो एक्टिविटी होगी 1/4 हुई होगी, हाँ या ना। अब बोला क्या है, हाफ लाइफ दे रखी है अल्फा डिके की 1620 ईयर और बीटा डिके की दे रखी है 405 साल, तो टी इफेक्टिव निकाल लो। <clears throat> कितना हो जाएगा दोस्त, one upon T one plus one upon T two बताया है टी इफेक्टिव की वैल्यू। सिंपली टी वन कितना दे रखा है तुम्हें 1620, टी टू कितना दे रखा है 405। सॉरी, इन दोनों का एलसीएम क्या 1620 अगर 405 को 4 से मल्टीप्लाई करोगे 1620 आ जाता है, तो ये बेसिकली 1620, यहाँ 1 आ जाएगा, यहाँ 4 आ जाएगा।
तो टी इफेक्टिव जो आ गया बच्चा पार्टी वो कितना आ गया, 1620 वन और टू, फाइव टू जा टेन, टू और जीरो। इफेक्टिव हाफ लाइफ कितनी आ गई, 324 साल आ गई। कितनी हाफ लाइफ गुजरी है, दो हाफ लाइफ गुजरी है। तो जो टाइम हुआ होगा वो कितना हुआ होगा, टू इंटू टी इफेक्टिव निकाल दोगे, दो into two into three twenty four कर दो, कितना आ जाएगा, 648 ईयर्स। ठीक है, तो नंबर कंसंट्रेशन वन फोर्थ कितने बाद हो गई, कितने समय बाद हो गई होगी, 648 ईयर्स के बाद नंबर कंसंट्रेशन क्या हो चुकी होगी, जो एक्टिविटी होगी वो कितनी हो चुकी होगी, वन फोर्थ हो चुकी होगी। I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मस्त होंगे एंड मजे में होंगे। चलो एक सवाल और है, इसको भी बच्चा पार्टी जल्दी से सॉल्व करते हैं, फिर अपन आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। Radioactive material has a life, half life of 16 years, 1600 years and 300 years for alpha and beta decay. Alpha decay के लिए हाफ लाइफ कितना दे रखा है 600, और उस बीटा डीके के लिए कितना दे रखा है 300 साल दे रखा है। The material decays by simultaneous alpha and beta emission. What is the time in which three by fourth of material will decay? <coughs> Three fourth अगर डिके कर जाएगा तो अनडिकेड कितना होगा? याद करो लास्ट क्लास में बताया था, कभी भी डिकेड अमाउंट दे रखा हो वो भी फ्रैक्शन में, तो अनडिकेड कैसे निकालेंगे, वन में से जो भी फ्रैक्शन दे रखा है माइनस करके कितना आ जाएगा, वन फोर्थ। तो अनडिकेड सब सैंपल कितना बचा है, वन फोर्थ बचा है। तो नंबर कंसंट्रेशन कितनी हो चुकी है, इनिशियल की वन फोर्थ हो चुकी है। मोहब्बत में क्या एन वन फोर्थ को two to the power two लिख सकते हो, मतलब कितनी हाफ लाइफ हो चुकी है, टू इफेक्टिव हाफ लाइफ गुजर चुकी है। अगर मैं हाफ लाइफ की बात करूं, <clears throat> one upon T effective, effective half life की बात करूं, one upon T one plus one upon T two होता है दोस्त, वैल्यू पुट कर दो। टी वन कितना है बच्चा पार्टी 600, टी टू कितना है 300, 300 और 600 का एलसीएम ले लोगे कितना आ जाएगा, 1200 आ जाएगा। तो वन अपॉन टी इफेक्टिव, 600 और 300 का एलसीएम कितना हो जाएगा? 1200। 600 इंटू दो करोगे, 300 से करोगे जब चार, थ्री फोर जा ट्वेल्व होता है, तो ये आ जाएगा आठ बटा बारह सौ। कंफर्टेबल है। फोर से काट दीजिए, ये कितना आ जाएगा? तीन सौ, फोर टू जा, दो से काट दोगे एक सौ पचास। तो यहाँ से बच्चा पार्टी सॉल्व करके टी इफेक्टिव कितना आ गया? एक सौ पचास ईयर। <clears throat> पूछा क्या है? What is the time, कितने टाइम में जो नंबर कंसंट्रेशन होगी थ्री फोर्थ डिके हो जाएगा, मतलब अनडिकेट कितना बचेगा? वन फोर्थ। वन फोर्थ मतलब इन नंबर कंसंट्रेशन क्या हो गई? एन not by four हो गई है, मतलब दो हाफ लाइफ गुजर चुकी है। दो हाफ लाइफ अगर गुजर चुकी हैं that means, दो हाफ लाइफ अगर गुजर चुकी हैं that means <clears throat> जो टाइम लगेगा simply two into T effective लगेगा, इफेक्टिव हाफ लाइफ टाइम। <clears throat> तो दो इफेक्टिव हाफ लाइफ टाइम कितना आया? डेढ़ सौ। इफेक्टिव हाफ लाइफ की कैलकुलेशन में कुछ इश्यूज हैं क्या? Let me check. Three fourth decay की बात कर रहे हैं, मतलब वन फोर्थ बचेगा, ठीक है। <coughs> मतलब दो हाफ लाइफ निकल चुकी हैं, तो टी इफेक्टिव निकाल लिया one upon T one plus one upon T two से, तो छः सौ इंटू तीन सौ अपॉन नौ सौ। अच्छा ये गलती हो गई है, सॉरी दोस्त, यहाँ पे कैलकुलेशन मिस्टेक है थोड़ी सी। इसको करोगे छः सौ इंटू तीन सौ अपॉन छः सौ प्लस तीन सौ आ जाएगा ये, ठीक है। <coughs> ये सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाता है और ये थ्री फोर जा ट्वेल्व हो जाता है, तो यहाँ पे ये आ जाएगा, ये फोर इंटू टू नहीं आएगा, ये फोर प्लस आएगा, ये गलती है बेसिक सी। इसको सुधार लेंगे, जल्दी जल्दी में गलत साइन बना दिया। तो ये आ जाएगा छः बटा बारह सौ, तो ये आ जाएगा एक बटा दो सौ। तो यहाँ से बच्चा पार्टी टी इफेक्टिव की वैल्यू आ गई आपके पास दो सौ। छोटी सी कैलकुलेशन मिस्टेक थी, इसे यहाँ से मल्टी गायब कर देंगे।
तो टू इंटू टू हंड्रेड कर दोगे कितना आ जाएगा, चार सौ। चार सौ सालों में क्या हो जाएगा, नंबर कंसंट्रेशन वन फोर्थ हो जाएगी। तो option number fourth will be the correct choice for the given question. I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मस्त होंगे और मजे में होंगे। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, पढ़ते हैं nuclear fission and fusion reaction. तो बच्चे बात करते हैं nuclear fission and fusion process की। ये अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि जो आयरन होता है जिसका मास नंबर 56 है, वो सबसे ज्यादा स्टेबल न्यूक्लियाई है। वो न्यूक्लियस की दुनिया का शर्मा जी का बेटा है और हर कोई उसके जैसा बनना चाहता है। तो जो छोटे न्यूक्लियाई हैं वो क्या करते हैं, फ्यूज को करते हैं, एक ज्वाइन करके एक बड़ा न्यूक्लियाई बनने की कोशिश करते हैं ताकि उनका जो मास नंबर है वो आयरन के पास पहुँच सके, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन उनकी क्या हो सके, बढ़ सके, वो स्टेबिलिटी गेन कर सके। वहीं जो हैवियर न्यूक्लियाई है, मतलब जो बड़े न्यूक्लियाई है जिनका मास नंबर ज्यादा है, वो क्या करेंगे, वो टूटेंगे। तो टूटने के प्रोसेस को कहते हैं फिजन, और जो छोटे न्यूक्लियाई जुड़ रहे थे, जुड़ने के बाद, अ, प्रोसेस को कहते हैं फ्यूजन। दोनों ही प्रोसेस में चाहत क्या होती है न्यूक्लियाई के कि शर्मा जी के बेटे जैसा बन सके, मतलब आयरन के न्यूक्लियाई जैसा बन सके। आयरन के न्यूक्लियाई के पास सबसे खास बात क्या है कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन उसकी सबसे ज्यादा है, मतलब पर न्यूक्लियॉन आयरन का न्यूक्लियस की फॉर्मेशन के वक्त सबसे ज्यादा एनर्जी रिलीज हुई होगी, तभी वो सबसे ज्यादा स्टेबल है। तो अगर बच्चा पार्टी एनर्जी रिलीज होती है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन, तो अगर कोई बड़ा हैवी न्यूक्लियाई था वो टूट रहा है, डिसइंटीग्रेट हो रहा है, तो क्या करेगा, एनर्जी रिलीज करेगा और शर्मा जी के बेटे जैसा बनना चाहेगा। वहीं जो लाइटर न्यूक्लियाई होंगे वो फ्यूज होंगे, ज्वाइन करेंगे और अपने न्यूक्लियस को शर्मा जी के बेटे जैसा बनाना चाहेंगे, मतलब अपनी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन बढ़ाना चाहेंगे। तो इस प्रोसेस में भी क्या होगा, एनर्जी रिलीज होती है। मतलब चाहे न्यूक्लियर फिजन हो या फ्यूजन हो, दोनों में ही एनर्जी रिलीज होती है। छोटे न्यूक्लियाई फ्यूज करते हैं और वहीं बड़े न्यूक्लियाई फिजन करते हैं, टूटते हैं। यहां तक कंफर्टेबल है, क्लियर है? तो अब पहले अपन डिस्कस करते हैं न्यूक्लियर फिजन के प्रोसेस को, ठीक है। <clears throat> तो सिंपली क्या होता है, हैवी न्यूक्लियस जो टूटता है, the splitting of heavy nucleus into two or more fragment of comparable masses with an enormous release of energy is called nuclear fission. तो जब भी एक बड़ा न्यूक्लियाई छोटे न्यूक्लियाई में टूटेगा तो क्या होगा, एनर्जी रिलीज होगी। एनर्जी कहां से आती है, करस्पॉन्डिंग टू मास डिफेक्ट। देखा जाता है जो, जो फ्रैगमेंट्स बने, जो छोटे-छोटे फ्रैगमेंट्स में वो टूटा, तो उन टोटल फ्रैगमेंट्स का जो टोटल मास आया वो पेरेंट एटम के मास से थोड़ा सा कम निकलता है, मतलब कुछ मास गायब हो जा रहा है। वो बेसिकली मास गायब नहीं हो जा रहा, वो मास एनर्जी में कन्वर्ट हो जा रहा है। जो आइंस्टीन सर के relation E is equal to M C square से अपन ने स्टडी किया था, हाँ या ना?
E is equal to delta M C square से। तो मास डिफेक्ट के करस्पॉन्डिंग अपनी एनर्जी रिलीज होती है और काफी ज्यादा एनर्जी रिलीज होती है। जैसे कि बच्चा पार्टी मैं एक यूरेनियम 235 का फिजन प्रोसेस समझाते हैं। तो यूरेनियम 235 आया, एक न्यूट्रॉन, स्लो मूविंग न्यूट्रॉन है, उससे टकराया। जब भी वो एक स्लो मूविंग न्यूट्रॉन से टकराएगा तो क्या होगा, फिजन प्रोसेस एक्सेलरेट हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा और वो कुछ इस तरीके से बैरियम में, क्रिप्टन में और तीन एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन और क्रिएट करेगा और 200 mega electron volt of energy release करेगा। इंपॉर्टेंट बात क्या है बच्चा पार्टी, एनर्जी रिलीज हो रही है, कितनी हो रही है, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी रिलीज हो रही है। और जब भी ये प्रोसेस हो रहा है, ये प्रोसेस यूरेनियम 235 फिजन में कैसे जा रहा है, due to the collision with the neutron. एक न्यूट्रॉन आया, यूरेनियम 235 के न्यूक्लियस से टकराया और एनर्जी रिलीज हुई। एनर्जी के साथ साथ तीन न्यूट्रॉन और रिलीज हुए, मतलब एक ने कुछ तबाही मचाई और 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी जनरेट करी, साथ में तीन न्यूट्रॉन और जनरेट कर दिए। क्या ये तीन न्यूट्रॉन अब जाके तीन कोलिजन करेंगे, तीन यूरेनियम 235 के न्यूक्लियस से टकरा सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल टकरा सकते हैं। और जब वो तीनों टकराएँगे फिर से एनर्जी रिलीज होगी, हर एक फिजन में 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की होगी। और ये जो तीन है, अब की बार तीनों इंडिविजुअली तीन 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 करेंगे, मतलब अब की बार जो 27 एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन आएँगे, 27 एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन जो आ गए वो अब अगले यूरेनियम फिर से यूरेनियम से टकराएँगे, फिर <clears throat> हर कोई तीन जनरेट करेगा, मतलब अब की बार 81 एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन जनरेट होते जाएँगे, तो क्या चेन रिएक्शन हो जाएगी? सलमान खान की पिक्चर आई थी जय हो, उसमें वो कहते हैं जब भी तुम्हारी कोई मदद करे तो thank you ना बोलो, तीन लोगों की मदद कर दो, तो बस वही जय हो वाली पिक्चर बन जाएगी, तीन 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 करके चेन रिएक्शन हो जाएगी। मतलब एकदम से रिएक्शन इतनी तेज एक्सेलरेट होगी, अनकंट्रोल्ड होगी कि जब भी न्यूक्लियर फिजन या फ्यूजन का प्रोसेस होता है तो न्यूक्लियर बॉम्ब इतनी हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी इसलिए रिलीज कर पाते हैं। पर फिजन कुछ खास इलेक्ट्रॉन एनर्जी नहीं है, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और पर न्यूक्लियॉन की भी बात करते हैं भाई, यूरेनियम 235 में कितने न्यूक्लियॉन्स थे, 235। 235 से डिवाइड कर दोगे तो 0.5 0.6 मेगा इलेक्ट्रॉन पर न्यूक्लियॉन के करस्पॉन्डिंग इतनी 0.5, 0.7 या 0.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी आ रही है। पर पे कुछ नहीं है, खास है। लेकिन खास बात यह है कि जब भी यूरेनियम 235 एक न्यूट्रॉन से कोलाइड कर रहा है, बेरियम एंड क्रिप्टन की फॉर्मेशन हो रही है, लेकिन साथ में तीन एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन्स और बन रहे हैं, तीन एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन और होंगे तो फर्दर वो तीन से कोलाइड करेंगे, तीनों तीन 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 बना लेंगे, मतलब अब की बार नौ एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन अवेलेबल होंगे। नौ न्यूट्रॉन फिर से नौ यूरेनियम से मल-, अ, <clears throat> कोलाइड करेंगे और फिर से एनर्जी क्रिएट होंगी। अब जब ये नौ से कोलाइड किए, सबने तीन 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 फिर से क्या कहते हैं जनरेट कर दिया। आपके पास सत्ताईस न्यूट्रॉन हो गए, फिर एट्टी वन, मतलब थ्री की टेबल चलती चली जाएगी थ्री की पावर में, तो खूब सारे न्यूट्रॉन्स जनरेट होते जाएँगे, खूब सारी रिएक्शंस होती चली जाएँगी। तो इसी को कहते हैं चेन रिएक्शन। तो जो न्यूक्लियर बॉम्ब्स होते हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब होते हैं बेसिकली वो इतने ज्यादा खतरनाक इसलिए हो जाते हैं because उसमें चेन रिएक्शन कंटिन्यू हो जाती है। न्यूक्लियर बॉम्ब और न्यूक्लियर रिएक्टर पता है दोनों में खास अंतर क्या है? <clears throat> बस न्यूक्लियर रिएक्टर में एक मैकेनिज्म होता है जिससे इनकी जनसंख्या को हम कंट्रोल कर लेते हैं। पर फिजन तीन एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन जनरेट होते हैं, हम कुछ जुगाड़ लगा के तीन में से दो न्यूट्रॉन को बाहर निकाल लेते हैं, बचता है सिर्फ एक, फिर वो टकराएगा, फिर जितने भी एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन जनरेट होंगे उनको हम बाहर निकाल लेंगे। मतलब हम एक रिएक्शन को एक फिक्स कंट्रोल्ड वे में ही चलने देते हैं। अगर इस तरीके से अगर हम अनकंट्रोल्ड रिएक्शन हुई तो हर बार कोलिजन पे तीन, फिर वो पर्दा तीन टकराएँगे नौ, फिर सत्ताईस, फिर इक्यासी, फिर मतलब थ्री की पावर में कन्वर्ट होते चले जाएँगे। इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी बहुत in a fraction of second generate हो जाएगी, मास डिस्ट्रक्शन हो जाएगा जो कि बॉम्ब करता है। बॉम्ब और <clears throat> न्यूक्लियर रिएक्टर में एनर्जी प्रोडक्शन का प्रोसेस सेम है, बस जुगाड़ है इन नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स को कंट्रोल करने का। इन नंबर्स ऑफ न्यूट्रॉन को कंट्रोल कर लेगा तो क्या होगा, रिएक्शन एक फिक्स रेट से चलेगी, कांस्टेंट रेट से हमें एनर्जी मिल रही है, कांस्टेंट रेट से एनर्जी मिल रही है तो हम उसे यूज कर पा रहे हैं। घरों में बिजलियां बन रही है, बढ़िया अपन लाइट पंखा एसी सब कुछ बढ़िया चल रहा है, न्यूक्लियर रिएक्टर से जो बिजली प्रोड्यूस हो रही है। <coughs> और वही अगर अनकंट्रोल्ड होती, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स को कंट्रोल नहीं कर पाते, तो एनर्जी जो है वो जो कंसिस्टेंट रेट से बनती वो ना बन के एकदम से जनरेट होती, भम से बहुत ज्यादा मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में एनर्जी जनरेट होती। मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में अगर एनर्जी जनरेट होगी, अनकंट्रोल्ड एनर्जी होगी, तो उसी को तो बॉम्ब कहते हैं। ये बात क्लियर हो गई। बस ये बात छोटी छोटी सी बात ध्यान रखनी है कि एक फिजन रिएक्शन में यूरेनियम के एक फिजन में 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी होती है। अगर पर न्यूक्लियॉन एनर्जी निकाले तो 200 अपॉन यूरेनियम में कितने न्यूक्लियॉन होते हैं, 235, approximately 0.9 mega electron volt energy आ जाएगी पर न्यूक्लियॉन। पर न्यूक्लियॉन जो फिजन प्रोसेस में पार्टिसिपेट किए, पर न्यूक्लियॉन करस्पॉन्डिंग कितनी एनर्जी जनरेट हो रही है ना, 0.9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट जनरेट होती है फिजन रिएक्शन में। जब भी यूरेनियम 235 फिजन में जाएगा तो तीन न्यूट्रॉन जनरेट, जनरेट होंगे। ये तीन न्यूट्रॉन फर्दर कोलाइड करके नौ न्यूट्रॉन जनरेट कर सकते हैं। जब नौ न्यूट्रॉन जब जनरेट होंगे वो फिर से क्या कहते हैं कोलाइड करेंगे यूरेनियम 235 के अवेलेबल न्यूक्लियस से, तो जो एनर्जी प्रोड्यूस होगी एक तो नौ इंटू टू दो सौ हो चुकी है, फिर वो फर्दर तीन और कर, प्रोड्यूस करेंगे न्यूट्रॉन्स, सारे के सारे, तो 9 न्यूट्रॉन्स और उसमें से हर एक 3 कर रहा है, मतलब 27 एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन आ गए। तो उस बार वो जब कोलाइड करेंगे यूरेनियम 235 से तो 27 इंटू दो सौ में एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी जनरेट होगी। फिर वो हर एक 3 करेगा तो 81 न्यूट्रॉन हो गए। तो मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर से तुम देख रहे हो एनर्जी कितनी तेज मल्टीप्लाई हो रही है। तो ये काम होता है न्यूक्लियर फिजन में। तो <clears throat> nuclear reactor की अब ये बात समझ में फिजन आ गई, तो बॉम्ब और रिएक्टर में अंतर समझ में आ गया। बॉम्ब और रिएक्टर में मेन अंतर क्या है, the number of neutrons जो जनरेट हो रहे हैं, अगर तुम कंट्रोल कर लेगा किसी जुगाड़ से तो वो रिएक्टर है, कंसिस्टेंट रेट से, कांस्टेंट रेट से एनर्जी मिलेगी। नहीं कर पाए तो वो बॉम्ब है, फट जाएगा एकदम से, इतनी ज़्यादा एनर्जी अनकंट्रोल्ड होगी कि वो डिस्ट्रक्शन के काम में आएगी। अगर कंट्रोल्ड वे में एनर्जी जनरेट हो रही है तो वो कंस्ट्रक्टिव के में आ रही है, हम उसका उपयोग कर पा रहे हैं। <clears throat> तो न्यूक्लियर रिएक्टर क्या हो, कैसा होता है, समझो न्यूक्लियर रिएक्टर की सारी बातें एनसीईआरटी की एक एक बात मैंने लिख उठा ली है और पॉइंट वाइज में लिख दी है। ये एग्जैक्टली एनसीईआरटी की लाइंस हैं, तुम्हें एग्जाम में पूछा जाएगा तो इसके अकॉर्डिंग ही आंसर देना है। In a fission reaction average 2.5 neutrons are released, मतलब कुछ फिजन्स में 2 न्यूट्रॉन्स जनरेट होते हैं, कुछ में 3, तो एवरेज मैंने बता दिया कि 2.5 न्यूट्रॉन प्रोड्यूस हो रहे हैं। तुम कहोगे सर आधा कहते हुआ, अबे आधा नहीं हुआ। कुछ फिजन रिएक्शन में जो न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर होती है, कुछ में 2 न्यूट्रॉन्स निकलते हैं, कुछ में 3 होते हैं, तो एवरेज मैंने बता दिया 2.5 न्यूट्रॉन रिलीज होते हैं। एनसीईआरटी का डेटा है। Extra neutron can produce extra fission. Extra neutron आया, वो फर्दर न्यूक्लियर क्या कहते हैं यूरेनियम के म-, म-, से टकराएगा और एक्स्ट्रा एनर्जी प्रोड्यूस हो सकती है। एंड हेंस चेन रिएक्शन। 3 टकराए, तीन, एक ने 3 जनरेट किए, फिर 3 टकराए तो उनने 9 जनरेट किए, फिर वो टकराए तो उनने 27, फिर उन्होंने 81 एंड सो ऑन। इस तरह से एनर्जी प्रोपोगेशन, रिएक्शन प्रोपोगेट होती जाएगी, मल्टीप्लाई होती जाएगी। इसी को कहते हैं चेन रिएक्शन। सलमान खान की मूवी जय हो में जो हुआ था, ठीक है। अब वही अगर हमने कंट्रोल कर लिया इस चेन रिएक्शन को तो हम न्यूक्लियर रिएक्टर बना ले जाएँगे। Controlled chain reaction can produce continuous energy, जो कि न्यूक्लियर रिएक्टर में होता है। बॉम्ब में वो कंट्रोलिंग मेथड्स नहीं होते हैं तो वो बॉम्ब हो जाता है। अब कंट्रोल कैसे करोगे बच्चा पार्टी? कंट्रोल करने का तरीका यही है कि जो न्यूट्रॉन्स जनरेट हो रहे हैं उनको किसी तरह से एब्जॉर्ब कर लो, निकाल लो। स्लो न्यूट्रॉन्स, अब समझना बच्चा party, slow neutrons are more likely to produce fission reaction than fast one. जो फास्ट मूविंग न्यूक्लियर न्यूट्रॉन्स होते हैं वो जनरली कोलाइड करके फिजन रिएक्शन को प्रोपोगेट नहीं कर, कर पाते। सिर्फ स्लो न्यूट्रॉन्स जो होते हैं, ध्यान रखना कौन से न्यूट्रॉन प्रोड्यूस करते हैं, स्लो न्यूट्रॉन्स फिजन रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर पाते हैं या फास्ट, तुम बताओगे स्लो न्यूट्रॉन। सिर्फ स्लो न्यूट्रॉन ही क्या करते हैं, न्यूक्लियर रिएक्शन को <clears throat> proceed कर सकते हैं।
तो अब ऑब्वियस सी बात है, जब 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है तो जो न्यूट्रॉन प्रोड्यूस हो रहे हैं उनके पास भी ठीक ठाक काइनेटिक एनर्जी होगी, काफी तेज काइनेटिक एनर्जी से निकले होंगे। तो तुम्हें अगर न्यूक्लियर रिएक्शन को कैरी ऑन कराना है तो पहले तो क्या करना पड़ेगा, वो जो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स हैं उन्हें कन्वर्ट करना पड़ेगा स्लो मूविंग, मतलब उनकी एनर्जी कम करनी पड़ेगी। अब मान लो बच्चा पार्टी मेरे पास एक बॉल है, मैं फेंक दूँ, इसकी एनर्जी, इसकी काइनेटिक एनर्जी को तुम्हें कम करना है, कैसे कर सकते हो? तुम्हें किसी चीज से इसको कोलाइड करवाना पड़ेगा। जब ये किसी चीज से टकराएगी, टकराने के बाद ही तो बॉल की एनर्जी कम होगी। तो वही जो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन है, जो इस न्यूक्लियर रिएक्शन में 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की अगर एनर्जी प्रोड्यूस हुई तो कुछ एनर्जी न्यूट्रॉन्स को मिलेगी, न्यूट्रॉन भी तगड़ी काइनेटिक एनर्जी लेके निकले होंगे। उस तगड़ी काइनेटिक एनर्जी को हमें कम करना है, स्लो न्यूट्रॉन्स में कन्वर्ट करना है। तो हमें क्या कराना पड़ेगा, उन न्यूट्रॉन को कोलाइड कराना पड़ेगा। किससे कोलाइड कराना पड़ेगा? कोई ऐसा पार्टिकल जो उसके साइज के उसके बराबर का ही हो। <clears throat> तो ऐसा कराने के लिए हम क्या करते हैं, न्यूट्रॉन्स को कोलाइड करते हैं किससे, हैवी वाटर से, डी टू ओ से। इन्हें elastic collision with hydrogen, hydrogen से अगर वो इलास्टिक कोलिजन करेगा neutron, neutron almost comes to rest and proton carry away the energy. Hydrogen atom से जब टकराएगा एक न्यूट्रॉन, ठीक है, तो हाइड्रोजन एटम से जब क्या कहते हैं, आ, <clears throat> ये न्यूट्रॉन आके टकराया, तो अगर परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होता है तो उसमें क्या होता है, न्यूट्रॉन ऑलमोस्ट रेस्ट पे आ जाता है और प्रोटॉन वो जो भी एनर्जी न्यूट्रॉन के पास थी वो एनर्जी लेके चला जाता है। क्लियर है? <coughs> तो जिस सब्सटेंस से कोलिजन आप कराते हो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन का, उसे स्लो मूविंग न्यूट्रॉन में कन्वर्ट करने के लिए उस सब्सटेंस को कहते हैं मॉडरेटर्स। क्या कहते हैं? मॉडरेटर्स। मॉडरेटर क्या कौन कौन से होते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर्स में? वाटर होता है, हैवी वाटर होता है, डी टू ओ कह लो और <clears throat> हैवी वाटर कह लो, हैवी वाटर कह लो, डी टू ओ, या फिर ग्रेफाइट कह लो, ये सारे टर्म्स जो पैरामीटर्स हैं, ये सारे सब्सटेंस क्या हैं? मॉडरेटर। मतलब इन सब्सटेंस से जब फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन कोलाइड करेगा तो अपनी पूरी एनर्जी लॉस कर देगा, खुद किस में कन्वर्ट हो जाएगा? Slow moving neutron. तो एक फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन को स्लो मूविंग न्यूट्रॉन में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है? मॉडरेटर। बेसिकली क्या क्या होता है? वाटर होता है, हैवी वाटर डी टू ओ होता है और ग्रेफाइट यूज होता है। जो बार्क में मुंबई में जो अपना न्यूक्लियर रिएक्टर है उसमें हम क्या यूज करते हैं? वाटर। भाई अपन देसी लोग सबसे सस्ता सबसे इजीली जो अवेलेबल मॉडरेटर है क्या है? पानी खूब अवेलेबल है, पानी को एज एन मॉडरेटर यूज करते हैं। वाटर मॉलिक्यूल से कोलाइड करता है, नाइट्रोजन अपनी एनर्जी भूल जाता है। तो मॉडरेटर का सिर्फ काम है न्यू फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन को स्लो डाउन करके स्लो मूविंग न्यूट्रॉन में कन्वर्ट करना। क्यों? क्योंकि सिर्फ स्लो मूविंग न्यूट्रॉन ही न्यूक्लियर रिएक्शन को कैरी कर सकता है, न्यूक्लियर रिएक्शन को प्रोसीड करा सकता है। स्लो मूविंग न्यूट्रॉन से ही कोलाइड करके यूरेनियम 238 या यूरेनियम 235 <clears throat> फिजनेबल हो सकते हैं, वो फिजन रिएक्शन को आगे बढ़ा सकते हैं। फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन कभी भी न्यूक्लियर रिएक्शन मतलब कभी भी नहीं करा सकता, लेकिन उसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है। तो एक फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन को स्लो मूविंग न्यूट्रॉन में बदलने का काम करता है मॉडरेटर। क्लियर है? तो मॉडरेटर का काम क्लियर है कि भाई न्यूक्लियर रिएक्शन सिर्फ स्लो मूविंग न्यूट्रॉन करा सकता है, फास्ट मूविंग करा नहीं सकता। क्योंकि कभी भी कोई भी न्यूक्लियर रिएक्शन होगी तो न्यूट्रॉन अच्छी खासी काइनेटिक एनर्जी लेके निकलेगा, उसकी काइनेटिक एनर्जी को रिड्यूस करना है तो कोलाइड कराना पड़ेगा। किससे कराते हो कोलाइड? मॉडरेटर से कराते हो। मॉडरेटर क्या क्या होते हैं? या तो पानी यूज़ कर लो, या हैवी वाटर यूज़ कर लो, या ग्रेफाइट यूज़ कर लो। हम लोग देसी लोग क्या करते हैं, पानी यूज़ करते हैं बाहर के सेंटर में। <clears throat> अब आता है मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर के। तो अभी अपन ने वही डिस्कस किया था, पर फिजन ढाई न्यूट्रॉन या कह लो तीन न्यूट्रॉन प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो अगर ऐसा हुआ तो तीन से नौ, नौ से सत्ताईस, सत्ताईस से इक्यासी एंड सो ऑन, इस तरह से पढ़ते चले जाएँगे, अनकंट्रोल्ड रिएक्शन हो जाएगी, बॉम्ब में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम ये चाहते हैं कि कुछ जो न्यूट्रॉन है वो एब्जॉर्ब हो जाए ताकि कंट्रोल्ड रिएक्शन रहे। तो मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर क्या हो सकता है? के लेस देन वन होता है, इक्वल्स टू वन हो सकता है और ग्रेटर देन। अगर मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर के किसी भी रिएक्टर का वन से कम हो जाएगा तो रिएक्शन क्या हो जाएगी बच्चा पार्टी, मतलब एट एनी टाइम एक न्यूट्रॉन से भी कम न्यूट्रॉन पर फिजन अवेलेबल है। तो उस केस में क्या होगा, रिएक्शन स्लो डाउन होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी और धीमे धीमे न्यूक्लियर रिएक्टर बंद हो जाएगा। तो किसी भी न्यूक्लियर रिएक्टर को बेसिकली अगर बंद करना हो तो क्या करते हैं, उसका मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर को वन से कम कर देते हैं, तो थोड़ी बार स्लो डाउन करके बंद हो जाता है। <clears throat> जब हम उसे ऑपरेट करके उससे हमें एनर्जी निकालनी होती है तो हम ट्राई करते हैं कि उसका मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर वन के आसपास ही बना रहे। जब मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर वन बना रहेगा तो उसे कहते हैं क्रिटिकल कंडीशन, जिसपे न्यूक्लियर रिएक्टर काम करता है। न्यूक्लियर रिएक्टर वर्क्स। जब न्यूक्लियर रिएक्टर से हमें एनर्जी हार्नेस करनी होती है, उससे एनर्जी प्रोड्यूस करनी होती है, तो हम न्यूक्लियर मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर को वन रखते हैं ताकि पर फिजन एक ही न्यूट्रॉन अवेलेबल रहे, ताकि एक फिक्स से एनर्जी का प्रोडक्शन हो, ना स्लो डाउन होके बंद हो रिएक्शन, ना क्या कहते हैं बच्चा पार्टी एकदम से एक्सेलरेट होके ज्यादा हो जाए। बॉम्ब में भी कन्वर्ट ना हो, ना स्लो डाउन होके बंद हो, ना फिर मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर वन से बड़ा हुआ तो चेन रिएक्शन हो जाएँगी, बॉम्ब में कन्वर्ट हो जाएगा। वही अगर के ग्रेटर देन वन हुआ तो वो न्यूक्लियर रिएक्टर बॉम्ब से में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो चेरनोबिल जो डिजास्टर हुआ था बेसिकली वही हुआ था, मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर वन से बड़ा हो गया था तो न्यूक्लियर लीकेजेस हो गए थे। ठीक है, तो मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर को लेस देन वन करेंगे तो बंद हो जाएगा, वन रहेगा तो कंटिन्यूस काम करता रहेगा जो कि एक न्यूक्लियर रिएक्टर से डिजायर्ड काम रहता है। वन से ज्यादा रहेगा लंबे समय तक तो क्या हो जाएगा, वो न्यूक्लियर रिएक्टर बहुत ज्यादा चेन रिएक्शन प्रोसीड हो जाएँगे और वो न्यूक्लियर रिएक्टर एक बॉम्ब में कन्वर्ट हो जाएगा।
ये बात सभी लोग कंफर्टेबल हैं, क्लियर है, मस्त है, मजे में। अब सर आपने बता दिया कि भाई कम कर देंगे, ज़्यादा कर देंगे, करेंगे कैसे, क्या जुगाड़ होता है मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर को वन पे रखने के लिए? तो जुगाड़ होता है बच्चा पार्टी <clears throat> ये कंट्रोल रॉड्स। क्या होता है? कंट्रोल रॉड्स। एनसीईआरटी में भी लिखा हुआ है, एनसीईआरटी का ही डायग्राम है। ये कंट्रोल रॉड्स क्या होती हैं? बेसिकली कैडमियम होती हैं, कैडमियम मटेरियल की बनी होती हैं ये रॉड्स। तो कैडमियम जब कोर ऑफ the substance में क्या कहते हैं सब, अ, इंसर्ट करोगे तो कैडमियम की प्रॉपर्टी होती है जो भी वो स्लो मूविंग न्यूट्रॉन होता है उसे एब्जॉर्ब करना शुरू कर देता है। तो होता क्या है बच्चा पार्टी, जब चेन रिएक्शन प्रोसीड होती है, जब एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन बनना शुरू होते हैं तो थोड़ी थोड़ी देर पे क्या करते हैं बच्चा पार्टी, थोड़ी थोड़ी देर पे कंट्रोल रॉड्स इंसर्ट कर देते हैं। कंट्रोल रॉड्स क्या करेगा बच्चा पार्टी, जो भी एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन होंगे उन्हें एब्जॉर्ब कर लेगा, फिर निकाल देते हैं, तो न्यूक्लियर रिएक्शन स्लो डाउन हो जाती है। फिर वो एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन्स जो बचे होते हैं वो फिर से चेन रिएक्शन करते हैं, फिर अपने नंबर ऑफ की जनसंख्या बढ़ती है, जब एक पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड से बड़ी होती है तो वापस से कैडमियम, अ, कंट्रोल रॉड्स डाल देते हैं। तो कंट्रोल रॉड्स डालते रहते हैं, निकालते रहते हैं, ताकि ट्राई करते हैं कि उसका जो मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर है के वो वन के पास जाता है। जब उन्हें क्या कहते हैं न्यूक्लियर रिएक्शन को स्लो डाउन करना होगा तो कैडमियम रॉड को इंसर्ट कर देंगे, वो एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेगा। जब ये चाहे ना हो इनको, जब ये चाहते हैं कि भाई न्यूक्लियर रिएक्शन को प्रोसीड करना है, एक्सेलरेट करना है, तो कैडमियम, अ, रॉड्स को बाहर निकालते हैं, न्यूक्लियर रिएक्शंस जो होती हैं स्पीड से होने लगती हैं। तो कंट्रोल रॉड्स का काम होता है नंबर मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर को कंट्रोल में रखना। कैसे करता है? बस कैडमियम न्यूट्रॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। जब डाल दोगे न्यूट्रॉन एब्जॉर्ब हो जाएंगे, रिएक्शन अपने आप स्लो डाउन हो जाएगी। जैसे ही निकालोगे फिर से फास्ट होने लगेंगी, न्यूक्लियर रिएक्शन बढ़ जाए। तो डालते निकालते रहते हैं ताकि के मन के पास बना रहे। <coughs> तो कोर में रिएक्शन होती है। बाकी कूलेंट यूज करते हैं ठंडा रखने के लिए कि भाई जो वर्किंग सब्सटेंस है उसके वजह से जो रिएक्टर है उसका खुद का ही टेम्परेचर ना इतना बढ़ जाए कि जो, अ, रिएक्टर की खुद की वॉल है वही ना पिघल जाए, तो कूलेंट यूज़ कर लेते हैं। कूलेंट जनरली वाटर को ही यूज़ करते हैं, अलग से कोई ज़्यादा खास होता नहीं है। अब वो यहाँ से जो हीट जनरेट होगी, पानी फ्लो होता रहता है इससे, वो हीट जनरेट होती है, स्टीम में कन्वर्ट होता है, स्टीम जाती है यहाँ पे टरबाइन में लगी होती है, टरबाइन क्या करती है, एनर्जी प्रोड्यूस करती है। सिंपल सी बात है। <coughs> अब एक छोटी सी बात और समझना एनसीईआरटी की। एनसीईआरटी ने क्या ले, किसको फिजन प्रोडक्ट क्या ले रखा है, यूरेनियम 238। तो यूरेनियम 238 दिख रहा है, हाँ सभी को दिख रहा है। यूरेनियम 238 जो होता है वो कैसा होता है, नेचुरली अकरिंग यूरेनियम है। और नेचुरली अकरिंग यूरेनियम कैसा होता है, नॉन फिजनेबल होता है, नॉन रेडियो एक्टिव होता है, मतलब ये कभी रेडियो एक्टिविटी शो नहीं करेगा। लेकिन अगर गलती से इसने naturally occurring uranium which is non fissionable, when it captures a neutron, अगर इसने कभी स्लो मूविंग न्यूट्रॉन को कैप्चर कर लिया तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? यूरेनियम 239 में। यूरेनियम 238 जो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस था, उसने अगर एक न्यूट्रॉन से को कैप्चर किया तो यूरेनियम 239 में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि कैसा है? हाईली रेडियो एक्टिव है। तो यूरेनियम 239 हाईली रेडियो एक्टिव होने के कारण क्या करेगा? तुरंत फिजन करेगा। <clears throat> Fission करने के बाद क्या करेगा? एक बीटा पार्टिकल बने जनरेट होगा और एक anti neutrino particle, anti neutrino की भी जनरेशन होगी और कुछ एनर्जी रिलीज होती है। पर फिजन मैंने बताया ही कि यूरेनियम 235 जब फिजन होता है 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी होती है पर न्यूक्लियॉन 0.9। तो इस तरह से एनर्जी प्रोसीड होती है। बाकी सारे जो न्यूक्लियर रिएक्टर में काम थे सारे के सारे पैरामीटर्स के मैंने काम तुम्हें समझा दिया कि भाई कौन कौन सा प्रोडक्ट का क्या काम होता है। कंट्रोल रॉड्स का काम कर बता दिया। मॉडरेटर में क्या यूज़ करते हैं, हैवी वाटर यूज़ करते हैं, समझ में। मॉडरेटर का काम क्या था? फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन को स्लो मूविंग न्यूट्रॉन में कन्वर्ट करना। क्यों करना है? Because fast moving neutron कभी भी फिजन रिएक्शन को प्रोसीड नहीं कर सकता। तो फिजन रिएक्शन तभी होगा जब स्लो मूविंग न्यूट्रॉन होगा। तो स्लो मूविंग न्यूट्रॉन्स को जनरेट करने का काम होता है मॉडरेटर्स का। अब वही स्लो मूविंग न्यूट्रॉन्स अगर ज़्यादा हो जाएँगे तो रिएक्टर बॉम्ब में कन्वर्ट हो जाएगा। उसको कंट्रोल करने के लिए कंट्रोल रॉड्स यूज़ करते हैं। कंट्रोल रॉड्स की मदद से के लेस देन वन भी कर सकते हैं, इक्वल टू वन भी कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, वो अपने हाथ में है। तो this was all about the nuclear reactor. देखो लिखा भी है, plutonium undergoes reaction with slow neutrons. सिर्फ स्लो न्यूट्रॉन से ही रिएक्शन, ये एनसीईआरटी का डेटा है। सारी बातें मैंने एनसीईआरटी भी ले ली, सारे की पॉइंट्स भी बता दिए। अब बात करते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन की। तो फ्यूजन क्या होता है? दो छोटे न्यूक्लियाई जुड़ के एक बड़ा न्यूक्लियाई बनाएँगे तो उसे फ्यूजन कहते हैं। The phenomena of combination of two or more light nuclei to form a heavy nuclei with release of enormous amount of energy is called the nuclear fusion. The sum of masses before fusion must be greater than the sum of masses after the uh, fusion. The difference in mass appears as the fusion energy. वो तो ऑब्वियसली बात है, फ्यूजन का प्रोसेस हो या फ्यूजन का प्रोसेस हो, एक मास डिफेक्ट जनरेट होगा ही। मतलब जो रिएक्टेंट साइड का मास होगा वो प्रोडक्ट साइड के मास से थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, मतलब कुछ मास गायब हो रहा है, वो बेसिकली एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है। तो <clears throat> दो ड्यूट्रॉन, यहाँ पे एक एग्जांपल देते हैं बच्चा पार्टी, दो ड्यूट्रियम एटम जब कंबाइन होके एक हीलियम बनाते हैं तो 23.8 mega electron volt of energy generate होती है। देखने में शायद आपको ऐसा लग रहा होगा कि फ्यूजन में एनर्जी कम है, फ्यूजन में तो 200 थी। बेटा 200 तब थी जब 235 न्यूक्लियॉन्स काम कर रहे थे। यहाँ पे हीलियम जब प्रोडक्ट बना तो हीलियम के पास टोटल न्यूक्लियॉन्स कितने हैं? 4। तो पर न्यूक्लियॉन यहाँ पे जो एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है वो टू ट्वेंटी थ्री पॉइंट एट को 4 से डिवाइड कर, इसे 24 मान लो, 24 को 4 से डिवाइड कर दो तो 6 मेगा इलेक्ट्रॉन पर न्यूक्लियॉन यहाँ पे 6 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी जनरेट हो रही है, जबकि वहाँ पे 0.9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही हो रही थी। तो ऑब्वियस सी बात है, जब एनर्जी देखोगे तो पर न्यूक्लियॉन ही देखोगे, देखने का सही तरीका ये है।
तो वहाँ 235 न्यूक्लियॉन मिलके 200 मेगा इलेक्ट्रॉन जनरेट कर रहे थे। यहाँ सिर्फ चार न्यूक्लियॉन ही जनरेट कर दे रहे हैं 23.8। अगर दो ड्यूटेरियम एटम कंबाइन होकर हीलियम बन रहे हैं तो इतनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है पर फ्यूजन रिएक्शन। अब जो एनसीईआरटी में लिखा है, एनसीईआरटी में उन्होंने हीलियम की फॉर्मेशन किससे करते हैं? हाइड्रोजन को फ्यूज करके। चार हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स अगर फ्यूज होंगे, चार हाइड्रोजन मॉलिक्यूल अगर फ्यूज होंगे तो हीलियम मॉलिक्यूल बनेगा, हीलियम फॉर्म करेंगे। और जब हीलियम फॉर्मेशन होगी तो 26.7 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, चार हाइड्रोजन मिलकर अगर हीलियम बना रहे हैं तो 26.7 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी जनरेट हो रही है। अगेन देख रहे हैं पर फ्यूजन रिएक्शन 6.6.1 या 6.2 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी जनरेट हो रही है। Thus, four hydrogen atom combined to form a helium atom with a release of 26.7 mega electron volt of energy. तो पर न्यूक्लियाई, पर न्यूक्लियॉन्स जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो फ्यूजन में ज्यादा होती है फिजन के कंपैरिजन में। तो फ्यूजन रिएक्शन में ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है as compare to fission. Fusion reaction कहाँ हो रहा होता है? हाइड्रोजन कंबाइन होकर हीलियम में कहाँ कन्वर्ट हो रहा होता है? इनसाइड the सन। तो सन का जो सन लाइट है जो हमें आ रही है सन से, जो हमारे पास कंटिन्यूस एनर्जी आ रही है, वो due to as a product of fusion reaction ही आ रही है। हाइड्रोजन फ्यूज करके हीलियम्स में कन्वर्ट हो रहे हैं और हीलियम के प्रोडक्शन की वजह से कुछ एनर्जी जनरेट हो रही है। वो इतनी ज़्यादा है कि हमारे तक कंटिन्यूस एक एनर्जी आ ही रही है। ये बात भी एक बात समझनी चाहिए भाई, अगर सन के अंदर हाइड्रोजन गैस है तो कुछ फिक्स अमाउंट ही होगा। तो थोड़े समय बाद हाइड्रोजन क्या होगा, फ्यूज होते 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 हीलियम में कन्वर्ट करते कुछ समय तो ऐसा होगा ना कि सारा का सारा हाइड्रोजन फ्यूज होकर हीलियम में कन्वर्ट हो गया, उसके बाद फर्दर और रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगा, तो सन क्या हो जाएगा, डेड हो जाएगा। ठीक है, सन एक डेड स्टार में कन्वर्ट हो जाएगा, सन अब तो उसके बाद एनर्जी प्रोड्यूस नहीं करेगा। लेकिन घबराओ मत, नीट के एग्जाम से पहले ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, तो नीट एग्जाम पोस्टपोन नहीं होगा इस वजह से। क्लियर है? तो फ्यूजन <clears throat> कुल मिला के ऐसा समझो, फ्यूजन रिएक्शन ज्यादा बेटर रिएक्शन है एज अ फिजन। दो बातें हैं, क्योंकि एक तो फिजन फ्यूजन जो प्रोसेस है वो रेडियो एक्टिव प्रोसेस नहीं है, जबकि फिजन कैसा है, रेडियो एक्टिव प्रोसेस है। फ्यूजन में हमें ज़्यादा एनर्जी मिल रही है पर न्यूक्लियॉन। तो आपके दिमाग में एक बहुत छोटा सा क्वेश्चन आया होगा कि सर फिर हम जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है उसमें यूरेनियम क्यों यूज़ करते हैं, पानी तो इतना अवेलेबल है, पानी को उठाओ और उससे हाइड्रोजन निकालो और हाइड्रोजन से क्या कहते हैं बढ़िया फ्यूज़ करके एनर्जी प्रोड्यूस करो, बिल्कुल शुद्ध एनर्जी मिल रही है, कोई भी न्यूक्लियर वेस्टेज भी नहीं है और बढ़िया एनर्जी मिल रही है, कोई लॉसेस भी नहीं है। तो कहाँ मार क्या कहते हैं दुनिया भर एनर्जी क्राइसिस के लिए तेल वेल के पीछे पड़ी है, इस तरह से एनर्जी प्रोड्यूस कर लो।
बात बेटा थॉट आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन एक छोटी सी दिक्कत है कि ये जो रिएक्शन पॉसिबल है ये बहुत हाई टेम्परेचर पे पॉसिबल है। Ten to the power seven kelvin के ऑर्डर की क्या कहते हैं टेम्परेचर पे पॉसिबल है, जो कि सिर्फ और सिर्फ सन के अंदर पॉसिबल है। धरती पे हम अचीव नहीं कर पाते, धरती पे हम अचीव नहीं कर पाते तो धरती पे हम ये फ्यूजन रिएक्शन कैरी भी नहीं करा पाते किसी भी कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में। इतना हाई टेम्परेचर जहाँ पे भी करोगे भाई, कोई मेटल का ही तो फर्नेस बनाओगे, वो फर्नेस मेल्ट हो जाएगा, टूट टाट के खत्म हो जाएगा। ये रिएक्शन किसी जगह पे कंट्रोल्ड वे में ten to the power seven kelvin का टेम्परेचर जनरेट कर पाना धरती पे पॉसिबल नहीं है। इसलिए हमारे पास nuclear fusion based, hydrogen based कोई रिएक्टर नहीं है, सारे यूरेनियम फिजन बेस्ड ही हैं। ये एक चैलेंज है। अगर ऐसा बना ले जाएं, कोई भी ऐसी फैसिलिटी बना ले जाएं जहाँ पे ten to the power seven kelvin का टेम्परेचर अगर हम जनरेट कर ले जाएं तो बढ़िया हाइड्रोजन से एनर्जी बनाएंगे, एनर्जी क्राइसिस दुनिया की खत्म हो जाएगी। Nuclear fusion has the possibility of being a much better source of energy than the fission due to the following reason. Fusion, there is no radiation, radiation जैसा कोई हजार्ड नहीं है। फ्यूल नीडेड फॉर फिजन जो है, फ्यूजन में यूरेनियम 235 चाहिए जो कि बहुत रेयर है, मुश्किल से मिलता है, जबकि इसमें हाइड्रोजन है, इजीली मिल जाता है। The energy release per nucleon is much more in fusion. Fusion में देखा था पर न्यूक्लियन 6 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट मिल रही थी, जबकि फिजन में कितनी मिल रही थी, 0.9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट मिल रही थी। However, very high temperature and pressure required for fusion reaction cannot be easily created and maintained, and as such it has not been possible as yet to use fusion for the new power generation. वही बात है, फ्यूजन के कराने के लिए ten to the power seven kelvin का टेम्परेचर चाहिए, जो अभी तक पॉसिबली हम लोग कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं करा पाए हैं, इसलिए हम ऐसा कोई न्यूक्लियर रिएक्टर भी नहीं बना पा रहे। जिस दिन हम बना लेंगे उस दिन हो जाएगा। That is all for today guys, tata bye bye, जय हिंद, God bless you, love you all, thank you, जय हिंद दोस्तों।